नमस्त दोस्तों आप सबका स्वागत एक नए वीडियो में दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं धनूस आसन या धनूर आसन की इस आसन को करते समय सादक की मुद्रह धनूस के सामान हो जाने से इसे धनूर या धनूस आसन कहा जाता है ये सरीर को आकर्सक बनाने में बिसेश उपयोगी है। इसको करने के लिए सबसे पहले हमें पेट केबल समसूत्र में लेटना है जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर दोनों पेरों को गुटने से पीछे मोडें और दोनों हातों को पीछे ले जाकर अपने पेर पकड़ लें। फिर द्रेश्टी सामने कुछ ऊपर रखते हुए शरीर को इस प्रकारहबा में ताने कि आपका नाभी प्रदेश ही प्रत्वी को चुए। पेरों से प्रत्वी को विप्री दिशा में पीछे और हातों से पेरों को अपनी यूर कीजे। इस प्रकार तन जाने से शरीर धनुष के समान हो जाता है। इस आसन में आगे पीछे शरीर को जुकाते हुए एक योगी विर्याम भी किया जा सकता है। जिसका पाचन तंत पर विशे सकरवत्मक प्रभाब पढ़ता है। परन्तु इस प्रयास में आपकी ठोड़ी भूमी से तकरा का छतिग्रस ना हो अत्वा नाक मुह ना तूट जाए। यह साथ रखता बरतनी चाहिए। इस वासन से होने वाले लाव वे इसके प्रभाब के बारे में जान देते हैं। इसके भूग खुलती हैं, कब्जदूर होता हैं, कमार द्रानाव लचिली बनती है, मोटापा कम होता है, जहांगे वे कंदुर सहीद हाथ प्रफुष्ट होते हैं, पशली चाती वे फिप्रव को लाव पहुचता हैं, उद्रोग दूर होते हैं, हैधर स्वास होता है, आज का वीडियो आप लोग को काफी पसंद आया होगा यहीं पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें कमेंट वॉक्स में आपके व्यूज जरूर दे अब आउट वीडियो और अपने दोस्तों को सेयर करें जो लोग फिटनेस या योगा के लिए बिसेस रुजान रख